नमस्कार, SM News में आप सभी का स्वागत है, मैं सरीता कुमार और आप देखने हैं, आज हमारे साथ है राम महर मलिक जी, जो कि फोजी जन्ता पार्टी के राश्ट्री अत्रेक्श है, आज हम इसे पूछना चाहेंगे, कि आज भारत डिजिटल इंडिया बन गया है, और कहा जा है कि इसमें कोई जाती धरम को लेके बेदबाव नहीं होता, क्या ये सच में ऐसा है? एसमेदानिक तरीके से अपने आपको वहां फिर मैं बिठा लिया इसने, इस सरकार के दोरान तो जाती और धरम को इतना बाटा जा रहा है लोगों को जाती और धरम में, कि ये देश पता नहीं कहा जा रहा है, हमें तो बड़ा दुख हो रहा है, रोना आता है जब हम आलत हैं, देखिए, मैं समझता हूँ कोई भी हिंदूस्तान में रहने वाला वो हिंदू, मुस्लिम, सिख, हिसाई, सब बड़े प्रेम से रहते हैं, बड़े प्यार से रहते हैं, एक दूसरे के साथ भाइचारा है उनका, एक दूसरे के रिष्चेदारियों में, ब्याशादिय कि तरफ बड़ अग है ये बिलकुल गल्ट है को यह कहे कि जाती और धर्म में यहाँ नहीं नहीं है नहीं मैं इस बात से बिलकुल सेमत नहीं हूँ जाती और धर्म के नाम बहुत कि खचरनाक होंगे हमारी संसिक्रती खत्म होती जा री आregए है संसकार नहीं रहे हैं हमारे अंदर वरना हमारे संसकार तो धर्थी के उपर ऐसा दुनिया में कोई देश नहीं है जो संसकार हिंदुस्तान के थे जो संसकर्थी हिंदुस्तान की थी आज वो खत्म होने के कगार पर पहुंच की है तो इसको हमें तुरंत रोकना होगा हमारी सं शामें जारें वो चंद लोग जो वहां बैटके वो 133 करोड़ लोगों को बेकूप बना करके और वो अपने इसाब से अपना इजंडा लागू कर रहे हैं हमें इसको रोकना होगा तुरंत रोकना होगा सरीता नी तो हमारे पास पस्ताने के सिवाय और कोई चारा नहीं ताकि सभी लेटेस्ट खबरे पहुंच सकें आप पे सबसे पहले